बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए Ramzan Special इफ्तार के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और Refreshing drink की Recipe. तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बन जाता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस Recipe को और इसका feedback ज़रूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको थम्स अप देना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस drink की Recipe को। इस drink को बनाने के लिए सबसे पहले तो हम एक सॉस पैन ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे 300 एम एल पानी। मतलब यहाँ पे मैं एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब यहाँ पे बॉयल आ चुका है पानी के अंदर। अब इसमें हम डालेंगे एक जेली का पूरा पैकेट जो कि मैं strawberry flavor में इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको हमने सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पकाना है मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तो यहाँ पे हम बहुत अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और ये मिक्सर हमारा रेडी हो चुका है। तो इसको हम निकाल लेंगे एक डिश के अंदर। अब यहाँ पे जेली के मिक्सचर को निकालने के लिए मैंने पायरेक्स की हीट प्रूफ डिश ले ली है जिसके अंदर इस जेली के मिक्सचर को हम निकाल लेंगे। पहले इस मिक्सचर को हम रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे, फिर इसको फ्रिज में रख देंगे जमाने के लिए। तो ये तरीका होता है परफेक्ट जेली बनाने का। अब इस तैयार की हुई जेली को हम जमाने के लिए छोड़ देते हैं जब तक ये जमती है। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आ जाते हैं। तो यहाँ पे उबलते हुए पानी में हम डालेंगे एक कप साबूदाना। तो मैंने यहाँ पे छोटे वाले जो पर्ल्स होते हैं साबूदाने के, उसका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। अब साबूदाने को हम मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे दस से बारह मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखें, आप देख सकते हैं साबूदाना जो होता है थोड़ा सा वाइट होता है। हमने इसको इतना पकाना होता है कि बिल्कुल ये ट्रांसपेरेंट सी शक्ल में ना आ जाए। तो देखें स्लाइटली इसमें जो वाइट पर्ल होते हैं ना, ये ट्रांसपेरेंट में हो चुके हैं। इस स्टेज के ऊपर चूल्हे की आंच को बंद कर देंगे और साबूदाने को हम छान लेंगे छन्नी की मदद से। तो मैंने यहाँ पे एक बोल रख दिया है नीचे, ऊपर मैंने छन्नी रख दी है जिसकी मदद से इसमें जो थोड़ा सा लेस होता है इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। और अब हम डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि पर्ल हमारे अलग हो सके। ये जो इसका पानी है जो कि थोड़ा सा लेसदार होता है ये बिल्कुल अलग हो सके। तो यहाँ पे पर्ल्स को मैंने अलग कर लिया है और ये जो पानी है इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में एक बोल में वन फोर्थ कप पानी मैंने ले लिया है जिसमें हम डालेंगे thukhmalanga जो कि पेट के लिए काफ़ी ज़्यादा मुफीद होता है और इस drink को बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल बना देगा।
तो वन फोर्थ कप।
पानी के अंदर टू टीस्पून हम इस thukhmalanga के डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेने के बाद तकरीबन आधे घंटे के लिए भिगो देंगे जब तक कि ये डबल इन साइज़ नहीं हो जाता। तो इसको मिक्स करने के बाद कर देते हैं इसको साइड में, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध ले लिया था जिसको मैंने बॉयल कर लिया था। बॉयल कर लेने के बाद इसको मैंने कम्प्लीटली ठंडा कर लिया है रूम टेम्परेचर के ऊपर। इसके अंदर हम डालेंगे Rob afza जो कि जाएगा तकरीबन वन फोर्थ कप। आपको जितना इसमें कलर चाहिए हो उस हिसाब से आप Rob afza का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने वन फोर्थ कप इसमें Rob afza डाला है। अब साथ ही हम इसमें शामिल करेंगे Condensed Milk। Condensed Milk ना हो तो आप इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही शॉर्टकट बनाने के लिए Recipe को मैंने Condensed Milk का इस्तेमाल किया है जो कि ऑप्शनल है। आप इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने फ्लेवर के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से। आपको जितना मीठा पसंद हो उस हिसाब से आप डाल लीजिएगा। तो यहाँ पे इन तमाम चीज़ों को डाल के मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे ये जो हमारा साबूदाना है इसको मैंने कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लिया है। इसको हम डाल देंगे इस drink के अंदर और यहाँ पे इसको मिक्स कर लेंगे।
और अब हम डाल देंगे इसके अंदर ये भीगा हुआ thukhmalanga। तो देख सकते हैं टेक्सचर इसका बिल्कुल चेंज हो चुका है, ये डबल इन साइज़ हो चुका है। तो ये भी डाल दिया है मैंने, इसको भी डाल के मिक्स कर लेंगे हम। अब इस तैयार किए हुए ड्रिंक को हम तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो सके। जब हम इसको फ्रिज में रखेंगे तो थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा, तो इसको रख देते हैं साइड में। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब दूसरी तरफ मैंने जेली को जमा लिया है। जब ये रूम टेम्परेचर पे ठंडी हो गई थी तो मैंने इसके लिड को कवर करके फ्रिज में रख दिया था। तो ये देखें बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। तो इसको नाइफ़ की मदद से छोटे छोटे से क्यूब्स में मैंने काट लिया है। तो इसको अभी हम डाल देंगे ठंडे चिल्ड किए हुए शरबत के अंदर। तो यहाँ पे इस तैयार किए हुए शरबत को मैंने फ्रिज में रख दिया था। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर थोड़ा सा ये थिक हो चुका है क्योंकि मैंने इसको फ्रिज में रखा था। जब हम साबूदाने को फ्रिज में रखते हैं तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। इस स्टेज के ऊपर कटे हुए पिस्ते डालेंगे हम तकरीबन टू टेबल स्पून। साथ ही हम डाल देंगे इसके अंदर कटे हुए बादाम जो कि मैंने वन टेबल स्पून डाला है। और यहाँ पे अब हम डाल देंगे इसके अंदर जेली। तो कभी भी आप इस तरह का ड्रिंक बनाएं तो जेली जो है वो हमेशा ठंडा करने के बाद इस शरबत को डालें ताकि जेली आपकी मेल्ट ना हो। कभी भी गर्म ड्रिंक के अंदर आप जेली को मत डालिएगा, वरना तो जेली जो है वो सारी पिघल जाएगी और आपका ड्रिंक जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप इस स्टेज के ऊपर थोड़े से क्यूब्स डाल सकते हैं आइस और इसको आप सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा साबूदाने का ये मज़ेदार ड्रिंक बन जाता है। आप लोग भी इस रमज़ान में इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और feedback देना मत भूलिएगा कि Recipe कैसी बनी। ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। तो ये थी मेरी आज की Recipe Ramzan Special इफ्तार के लिए बहुत ही refreshing drink की Recipe. तो आप लोगों ने मेरी इस Recipe को कहाँ कहाँ से वॉच किया है अपनी प्रेफरेंस कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर दीजिएगा। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इसको थम्स अप देना मत भूलिएगा। मज़ीद recipes चैनल के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। फिर मुलाकात होती है एक और नई Recipe वीडियो के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।